तो निर्मला सीटरवन के बही खाते से क्या कुछ निकलेगा आम आदमी के लिए ये भी लगातार हम आपको बताएंगे क्या दिस तरह की वैश्विक मंदी के दौर से हम गुजर रहे हैं उस सब के बीच में भारत की अर्थवस्ता को किसी तरह का बूम मिलेगा और आम आदमी बिडल क्लास जो हर बार टक्टकी लगाए देखता है कि शायद इस बजट के पिटारे से टैक्स लाब से उससो कुछ रहत मिलेगी तो इस बार आम आदमी के पास पैसा हो ज्यादा जिससे की खर्चा कर सके अर्थवस्ता में सुधारा सके इस मकसद से क्या कुछ रियायत मि सक्सेना जी आज जो सबसे बड़ी चिनोती सरकार के सामने है वो किसी तरह से एक्सपेंडिचर बढ़ाने की है और इंफ्रास्ट्रक्चर में एक्सपेंडिचर बढ़ानी की बात कही जा रही है लेकिन इससे पहले बड़ा सवाल यह आता है कि जब आप पैसा कमा नहीं रह और इसे में वित्य घाटा तो बढ़ेगा ही, सरकार के पास विकल्प क्या है? तीसरे सुझाब ये है, कि देखिए, फूड सबसिडी, हमने दो रुपे और तीन रुपे में गेहुचावल देने का फैसला किया था, आज से पन्दरा साल पहले, उसको दो रुपे और तीन रुपे को बढ़ा कर कम से कम पात उच्छे रुपे कर देना चाहिए, जिससे कि फ कोई incentive देना चाहिए, ये सब हम काम करेंगे, तब ही हमारी revenue बढ़ेगी, अगर हम revenue नहीं बढ़ाएंगे, तो सिर्फ income tax में छूट देने से काम नहीं चलता, क्योंकि वही खर्चा government करेगी, वही लोग खर्चा करेंगे, वैसे भी सिर्फ 6-7% लोगी tax देते हैं, 93% आद में टेक्स देता नहीं है, तो इसलिए उनको कहना कि 6-7% लोगों को ही राहत दी जाए, इससे मैं सहमत नहीं हूँ, तक्राइल ये है कि government को revenue बढ़ाना चाहिए, और साती साथ ये governance की issues है, बिल्कुल, सक्सेना साब मैं इसमें एक छोड़ा सवाल आपके सामरे आपना चाहता उडिसा में तक्रीबर 19,000 रुपे, दिल्ली में चुनाव है, भारतिनता पार्टी ने का है, दो रुपे प्रति किलो आटा हम हर किसी को बेक देंगे, सरकार बनेगी तो ये करना ही पड़ेगा, आज दो रुपे प्रति किलो गेहु मिल रहा है, ऐसे में सबसिडी एकॉनमी खत्म करने के लिए जो इक्षाशक्ती चाहिए, क्या किसी सरकार में ये हो सकता है? आज सक्सेर फर खर्चा होगा, ना नही जॉप्स क्रियेट होगी, आप देखें जॉपलेस्ट ये जॉप्स में जो एक कैटिकरी ऐसी है, जो कि न तो न काम कर रहे हैं न जॉप की तलाश कर रहे हैं, उनका नमबर बहुत परता चला जा रहा है, लोग बिये करते हैं, जॉ 10-10 साल तक आये से त्यारी करते रहते हैं, ये शो करता है, ये जो धर्ड कैटिगरी बड़ते चली जा रही है, इसका भी तरफ धान देना चाहिए. बहुत मत्मुन बात आपको टाई सक्से नजार, ये वाके में बे सिक्षित बेरोसगारी सबसे बड़ी समस्या है.